नमस्कार दोस्तों, जय श्री श्याम। जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि grow एप्लीकेशन के माध्यम से मैनुअली SIP हम किस तरीके से पे कर सकते हैं। तो बिल्कुल आपको प्रैक्टिकल बताएंगे, आपको वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। एंड दोस्तों ये भी बताएंगे कि अगर आपको सेम डे की NAV चाहिए तो किस हिसाब से आपको किस टाइम पे आपकी जो इंस्टॉलमेंट है उसको पे करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो दोस्तों वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं विकास स्वागत करता हूं आपका grow Business Finance Hub में। दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड से रिलेटेड हर वीडियो आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो सिंपली दोस्तों साइड में आपको मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी। सबसे पहले चलेंगे हम हमारी grow एप्लीकेशन पे, then आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली SIP पे करके दिखाएंगे। तो चलिए सिंपली हम क्लिक करते हैं हमारी grow एप्लीकेशन पे। जैसे ही मैं grow एप्लीकेशन ऑन करता हूँ तो ये मुझसे यहाँ पे मेरा पिन मांगेगा, तो सिंपली मैं मेरा पिन यहाँ पे एंटर कर दूंगा। अब नीचे की तरफ आपको बीच में एक ऑप्शन दिखेगा म्यूचुअल फंड का, सिंपली इस ऑप्शन पे मुझे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख लीजिए ऊपर की तरफ आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, एक्सप्लोर का, डैशबोर्ड का, SIP का। अब सिंपली मैं क्या करूंगा दोस्तों, डैशबोर्ड पे क्लिक करूंगा। अब जैसे ही मैं डैशबोर्ड पे क्लिक करूंगा तो दोस्तों नीचे की तरफ से मेरा कंप्लीट इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो आपको शो हो जाएगा। लेकिन जो मेरी पेंडिंग पेमेंट्स है SIP है वो देख लीजिए ऊपर ही ऊपर शो हो रही है, पेंडिंग पेमेंट्स 1 करके। ठीक है, सिंपली देख लीजिए कौन सा फंड है, HSBC small cap fund. और यहाँ पे देख लीजिए साइड में अमाउंट लिखा हुआ है। तो सिंपली हमको क्या करना है, अमाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ये चीज देख लीजिए, पहले मैं आपको टाइम बता देता हूँ। देख लीजिए मैं किस टाइम पे मेरा इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, SIP पे कर रहा हूँ। दोस्तों क्या होगा, अगर आप मॉर्निंग में मार्केट जैसे ही ओपन होता है, जब से लेके अगर 1 बजे के बीच में, जहां तक है कोशिश यही करो कि आप 10, 11, 12 बजे से पहले पहले आपकी SIP है उसका पेमेंट कर दो, मार्केट का एनालिसिस करके कि मार्केट अप है या डाउन है। देखो SIP में यह रहता है, अगर मान लीजिए मार्केट आपका रेगुलर बेस पे अप जाता है तो भी आपको SIP तो पे करनी ही है। Because क्या होगा, अगर आप SIP पे नहीं करोगे, अगर स्किप करोगे या उसको छोड़ दोगे, पेमेंट नहीं करोगे, तो पहली चीज तो ये, अगर आप कंटिन्यू 3 बार ऐसा करते हो, आपकी SIP है उसको स्किप करते हो, पेमेंट नहीं करते हो, उसको मिस कर जाते हो, तो सेबी खुद से आपकी SIP है वो कैंसिल कर देगा। एंड सेकंड चीज क्या है, अगर मार्केट के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करोगे SIP के अंदर कि अगर मार्केट डाउन जाएगा तो ही मैं SIP करूंगा, मार्केट अप में SIP नहीं करूंगा, तो क्या होगा, जो रुपी कास्ट एवरेजिंग का प्रॉफिट है वो आप नहीं ले सकते हो। अभी रुपी कास्ट एवरेजिंग क्या होता है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो कंप्लीट वीडियो वॉच कर लेना, जिससे एक्चुअल में आप समझ सकोगे कि एक्चुअल में जब मार्केट डाउन अप जाता है तब भी आप म्यूचुअल फंड से प्रॉफिट कमा सकते हो। तो सिंपली हम क्या करेंगे दोस्तों, अभी मुझे पेमेंट करना है, किससे करना है, मुझे करना है फोन पे से, तो सिंपली मैं फोन पे पे क्लिक करूंगा। अब यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है, देख लीजिए बैंक कौन सा है, केनरा बैंक। सिंपली देख लीजिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे दो बैंक आ रहे हैं, एक आ रहा है केनरा बैंक का, एक आ रहा है HDFC bank. आपको पेमेंट जिस बैंक से करना है वो बैंक आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे मुझे केनरा से करना है तो सिंपली मैं पे पे क्लिक करूंगा। अब जैसे ही मैं पे पे क्लिक करूंगा तो सिंपली मुझे मेरी जो फोन पे एप्लीकेशन है वहां पे ऑटोमेटिक लेके जाएगा। अभी मुझे यहाँ पे थोड़ा वेट करना पड़ेगा। देख लीजिए प्रोसेसिंग चल रही है, मैं यहाँ पे कुछ वेट कर लेता हूँ।
देख लीजिए सिंपली मेरी जो फोन पे एप्लीकेशन है यहाँ पे ऑन हो चुकी है। अब आपको ध्यान ये रखना है वहां पे आपने जो बैंक सेलेक्ट करा था वही बैंक आपको फोन पे एप्लीकेशन में सेलेक्ट करना है। अगर मान लीजिए आपने वहां पे कोई और बैंक सेलेक्ट करा, यहाँ पे कोई दूसरे बैंक से पेमेंट करा, तो आपकी SIP है वो फेल्ड हो जाएगी। ठीक है, मैंने केनरा बैंक सेलेक्ट करा था, केनरा बैंक से ही मैं पेमेंट करूंगा। सिंपली यहाँ पे मैंने थोड़ा हाइड कर रखा है दोस्तों, ये देख लीजिए सिंपली मेरा पेमेंट है दोस्तों वो हो रहा है। ये देख लीजिए मेरा पेमेंट है दोस्तों सक्सेसफुली हो गया। अभी आपको कुछ भी नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक आपको grow एप्लीकेशन पे लेके जाएगा। ये देख लीजिए अभी भी सिंपली दोस्तों हमारा जो प्रोसेस है कंप्लीट नहीं हुआ है। अब देख लीजिए यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। सेटअप ऑटो पे, हमको सेटअप ऑटो पे तो करना ही नहीं, हमको तो मैनुअली SIP पे करनी है। तो सिंपल यहाँ पे ऊपर ऊपर एरो है, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है do it leather, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही do it leather पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपसे एक ऑप्शन पूछेगा नीचे की तरफ से सेटअप ऑटो पे, क्या आपको ऑटो पे इनेबल करना है, नहीं करना है, तो नीचे की तरफ ऑप्शन है do it leather. Do it leather पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपकी SIP है वो पे हो जाएगी। अब SIP तो पे हो गई, लेकिन सर शो कहाँ पे होगी, तो देख लीजिए यहाँ पे ऑर्डर लिखा हुआ है, जो हमारा पेंडिंग पेमेंट्स था उसका ऑप्शन हट चुका है, उसकी जगह आ गया ऑर्डर। अब ऑर्डर में देख लीजिए HSBC small cap आ गया, 500 रुपए का जो पेमेंट अभी हमने करा है। ठीक है, अब जैसे ही क्या होगा यूनिट्स हमको ऑल आउट होंगे तो हमारा जो डैशबोर्ड है वहां पे ये कंप्लीटली शो हो जाएगा। तो इस हिसाब से दोस्तों अगर आप टाइमिंग से इन्वेस्टमेंट करोगे तो सेम डे की NAV आपको अलॉट हो सकती है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों, जय श्री राधे।